नमस्कार दोस्वय आप श्रभी का बहुत बहुत श्वागते दोस्व सबसे पहले आपको बता दें कि आज को यह वीडियो आप श्रभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्तपून और भूस उखाश रहने वाले इसलिए अज के इस वीडियो pigeon को आप सुरूँ आपके जुन के सबसे बड़े राज से परदा उठने वाले हैं तो दोस्थ इस वीडियो को आप मुँपर ताला लगा कर भी देखिएगा तो कहने का ताथ यह है कि इस वीडियो में बताएगे जो भी शचाहिए आपकी जुन्काल में इसे दोस्थ आप किसे के शाथ भी शेय देखिएगा और वीडियो में बताएगे हर एक बात को आप ध्यांद चुनिएगा कि दोस्तों इस वीडियो में जो भी हम महत्पुन जानकर ने देने वाले हैं आने वाले शुवी में आप शुवी के लिए बहुत ज्यादा लाबकारी और बहुत ज्यादा भागेशाली रहन समाज में आपका मांश्मान और प्रप्रतिष्टा में बढ़ते होगी शायद आपको बता दें की यह में निरमान की पर दोडियो को अंत तक देगी एश विडियो में आपको शुवी महत्पुन जानकर मिलें की आने वाले शुवाद्व में आपके जुनकाल में आपके कौन से राज से परदी उठने वाले हैं कौन-कौन से खुशकुपरी आपको मिलने वाले हैं शाती यश में आपको किल गिन छेत्रों को लेकर शावधान भी रहने होंगे गर के माहल में पारिजुन में क्या-क्या शुदार होने वाले हैं तो दोस्तों अंतर तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों जोई बग्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बोक्ष में शच्चे मन से जयाय मालक्षमी लिखेगा ग्रोजी का और अपनी माता का शिदा चुरबात पराप करेगा तुम्हें तुरौज जरूर लिखेगा और यदि अप्चन पर भी नए है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले शाथे बेल आइकन को प्रेश करके और परश लेट कर दे तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं शुरूआत करते हैं कुछ महत्पुन बातों से जो कि आने वाले शुरूर में आपको ध्यान में रखने है दोस्तों बीते कल और आने वाले कल की चिंता नहीं करने चाहिए क्यों दोस्तों जो होने वाला है वही होगा जो होता है वह अच्छा ही होता है इसे दोसों वर्तमान का अनिद लेना चाहिए जी दोसों जो भी घटना है आपकी जुनकाल में हो रहे हैं वो बहुत ही अच्छा है दोसों बुरे कर्म नहीं करने पड़ते हैं वो तो हो जाते हैं और दोसों अच्छे कर्म नहीं होते हैं उन्हें हमें करने पड़ते हैं जिए दोस्तों इन बातों का यश्में आप त्यान रखें आपको बहुत ही अच्छा महशुष होगा दोस्तों आपको यह बात अच्छी लेगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक किजिएगा और कमेंट बॉक्स में शैसरी किष्णा रादे रादे जरूर लिखेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं आने वाले श्में आपकी जुनकाल में कौन से राश्य पढ़ते उठने वाले हैं दोस्तों घर की विल्शिता शम्मंदी चीजों की खर्यदारी में भी खर्च होगा जिसकी वज़ाशे आपका बजट भी गरवला सकता है दोस्तों अपनी मून लिवस्तों को बहुत शमाल कर रखें उनके चोरी होने या फिर खोने की अशंका बन रही है इसको बान दोस्तो दोस्तों या शम्मंदी चीजों के खर्याशे गर में आनदित वातारण बना रहेगा घर के लोगों के आपके दोवरा योक मानदर्शन भी प्राक्त होगा इसको बान दोस्तों या शम्मंदी गर्ण अपनी चमता पर पूरा पिश्वाज रखें दोस्तों या शम्मंदी वे पूरी तरह अपनी पढ़ाई के परते गर्चित रहें ये आपके लिए बहतर होगे इसको बान दोस्तों या शम्मंदी आपका ध्यान कुछ नकातमगत विदियों की और आकर्चित भी होशकता है प्रत दोस्तों उनमें दूरी बनाकर रखना य दोस्तों किसी को पेशा उदार देने की अवशकता है नहीं है दोस्तों इनसे आप या शम्मंदी बचें यह वर्ग भी बोज मस्ति से द्यान हटाकर के लिए की तरफ फोकुस करें यह आपके लिए बहतर होगे इसको बान दोस्तों या शम्मंदी आपको जीत हासिल होगी आपके नेत्रित गुनों दवरा आप जोगा पैस्तिक्वी पर नियंतरन करके लोगों को भी या शम्मंदी मार दर्शन कर पाएंगे दोस्तों सणियनत से जुड़े वेक्तियों के लिए यह जो दिन है खास दिन होगा काम से सम्मेदित बन रही है योजना को फिर से एक बा दियों में भी आपका वर्च्चों मना रहेगा प्रॉप्ति के विक्रेश्वमंदी और जनाए भी यह सफल होगी दोस्तों परिवार में भी खुशी वरा महावर रहेगा इसको प्राहण दोस्तों यह में कभी-कभी आलश को अपने उपर हावी ना होने दें क्योंकि दोस् दोस्तों वेर्थ क्यातिवधों में खर्च के दिखता रहेगी इसको प्राहण दोस्तों यह शमय आपके अंदर के कला गुनों को योग मारतर्शन और उचित शंदी प्राप्त होने के वज़ाशे आप जो हैं कला की और अधिक सुझा दिखा सकते हैं तो सो बच्चों के व सब्सक्रापों में भी वैस्ता अबन रहेगी जिसे दोस्तों तन वह फिर मन दोनों पर फुलित रहेंगे मित्रों का शलायस में भागदय शाविद होगा खोट केश में भी इस्तिति आपके पक्ष में होने के योग हैं इसको बान दोस्तों परंतु अपने विरोधी की गत जालने में ही आपकी बलाई होगी इसको बान दोस्तों यह श्मय किसी नई काम की शुरुवात आप कर पाएंगे दोस्तों आपके अंदर बढ़ रही शुकारत बता की वाज़शी जीवन में नई दिशात देना आपके लिए शबब होशकता है इसको बान दोस्तों आपको दिश्मय खूली हवा में बिताने की जरुत होंगी नए विचारेश में आएंगे जो की भर्ष के लिए आपके उपयोगत होंगे इसको बनाद दोस्तों यह श्मय अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यह श्मय काम स्वमन्दी योजनाई बनेंगी शाद्यो दोसे अभी कुछ शमय के लिए अस्तगीत रखें यह आपके वाववशाय के लिए असमय बहतर होंगे इसको ब्राण दोस्तों यह श्मय आपके वावववशाय के लिए आपके केरेर के लिए जो समय होंगे अगर कि वाववशाय में साहिदारी के योजना बन रही है तो द वायव्षाय के लिए आपके वायविशाय के िरद रहेंगी इनके अचित परिणाम आपको प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों याश्मे अस्थान परवर्तन के भी योग बनेंगे। यह जो परिवर्तन है आपके लिए बहुती लागदायक शक्त होगा। इसको प्रांदोस्तों याश्मे, आपके वाविशाय आपकी केरिक के लिए जो समय होंगे, दोस्तों काम काज का अत्यधीक बोज रहेगा, प्रतु अधिकतर काम, शमय पर निपड भी जाएंगे, दोस्तों कहीं से कोई रुकावा पेशा, पिर अठका हुआ, आपका काम भी इसको बन सकता है, अटका हुआ पिशा भी आपको मिल सकता है, दोस्तों याश्मे वाविपार के लिए जो आपका जो ठोच निरले है, आपके लिए फायदा मजशापित होंगे, इसको प्रांदोस्तों याश्मे अगर आपकी लव लाइक के लिकर बात करें, तो दोस्तों यश में जिवन साथी का भरपूर सयोग रहेगा तथा अपने पिरजिनों और पारिवरिक लोगों की परवा करना आपके लिए आपके महार समान को और दिख बढ़ाएगा इसको प्रांदो सो यश में आपके लव लाइफ प्लिज जो समय होंगे तो सों अपने किसी भी योज सोहर्थ पूर्ण समन रहेंगे परन्तों किसी नई देकी रिष्टेदार के हस्तर छेप के वज़े से दोस्तों गलब फेमी भी हो शकती है तो दोस्तों इंचे आप शाधन रहें इसको प्रांदो सो यश में आपके लव लाइफ के लिए आपके पारिवरिक जिवन के लिए दोस्तों घरी परिवार की स्सांती के लिए जीवन सास्ती की पुर्ण शमर्ण पन की भात न रहेगी घर का वातारंण में बहुत इस्थर में और पुर्वक चलाएं या फिर अपना ध्यान रखकर ही वहान को चलाएं यह आपके लिए बैतर होंगी इसको प्राम दोस्तों आपके स्वास्त के लिए से में होंगी गुटनों तर्टांगों में दर्द बढ़ सकता है वाईवबादी वादी चीजों का खान पान करने से आप ज दोस्तों प्रती दिन सुभ पीपल के पेड़ पर आप एक लोटा जल चड़ाएं मननेता है कि पीपल के पेड़ में भगवान विश्नु का वास होता है दोस्तों रोज यह उपाई करने से भगवान विश्नु परिशन होते हैं और सुफल जो है अपने साधों को परदान कर तो दोस्तों और इसी अधिक जनकारे के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें